So guys, Nokia ने finally अपना smartphone जो है Nokia 7.1 वो finally अपना globally launch कर दिया है जो कि London में आप इसका launch event रखा गया था 4 October को But guys, आपने जो कुछ भी इसके information leaked information सुनी थी और जितना कुछ आपने सोच रखा था कि ये smartphone में आपको बहुत अच्छे खासे specifications देखने को मिलेंगे ऐसा कुछ भी नहीं आपको देखने को मिला है मैं आपको सॉट में बता हूँ तो आपको ये smartphone बिल्कुल से copy देखने को मिली है यहाँ पे Nokia के 6.1 प्लस का अब आपको बताता हूँ कि ये smartphone मुझे नहीं लगता कि आपको इंडियन मार्केट में देखने को मिलेगा 7.1 प्लस के नाम से क्योंकि अगर ये smartphone 7.1 प्लस के नाम से आता है और इसी price range के साथ में आता है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा 5.86 इंचेस की full HD इसलेशन वाले display जिसमें आपको एक notch display का इस्तमाल किया गया है इसकी accept ratio के से मबात कर तो यहाँ पे आपको 19 accept 9 का ratio देखने को मिल जाता है जो कि बिल्कुल से full view display है और अगर compare करते हो तो यहाँ पे आपको 6.1 प्लस जैसे smartphone में भी आपको 5.8 इंचेस की screen देखने को मिल रहे थी तो बिल्कुल से same as ही यहाँ पे आपको सारा कुछ देखने को मिल रहा है अब अगर इसकी looking and design की से बात को तो यह बिल्कुल से premium looking का smartphone है इसमें कोई भी doubts नहीं है back side से आपको completely इसमें glass का finish देखने को मिलता है और side से आपको completely जो इसकी body है वहाँ पे जो आपको frame इस्तेमाल किया गया है वो है aluminium mate को जो कि आपको काफ़ अची personality के suit कर देगा अब अगर इसकी camera setup की से बात करते है तो जैसा कि leaked information के according पता चला था कि यहाँ पे आपको काफ़ अची camera setup से देखने को मिलेंगे और RAM setup यह दो अलग-अलग variant पे आपको देखने को मिल जाएगा 3GB RAM, 32GB internal storage के साथ में और 4GB RAM और 64GB internal storage के साथ में I hope कि यह smartphone काफ़ी अच्छे processor के साथ आता बट गास यहाँ पे finally इस्तिमाल किया गया है Snapdragon 636 जो कि आपको फैले से 6.1 प्लेश जैसे smartphone में देखने को मिल गए थे बट यहाँ पे जो कुछ इसमें upgrade किया गया है वो upgrade किया गया है इस smartphone के price को ले करके जैसा कि मैं आपको बता दू कि यह smartphone लेंडन में launch किया गया है $349 के price में अगर उसे इंडियन रूपीज में convert करते हैं तो यह smartphone तक्रीबन 22-23 अजया रूपीज के आसपास के इंडियन market में आता है अब अगर 22-23 अजया रूपीज में आप यह smartphone इस specification के साथ लोगे तो क्यों ना आप यहाँ पे Poco के iPhone के तरफ मूब कर सकते हो या फिर Realme 2 Pro जैसे काफे अच्छी smartphones आपको अभी market में देखने को मिल रहे है Honor Play जैसे smartphone से जो कि 20,000 के budget segment में देखने को मिल जाता है तो क्या जरूरत है यहाँ पे Nokia 7.1 Plus की वैसे मैं अगर अपने opinion share करो तो मुझे नहीं लगता कि यह smartphone इंडिया में आएगा 7.1 Plus के नाम से मेभी हो सकता है कि यहाँ पे अगर यह 7.1 Plus के नाम से आए तो जरूर ही यहाँ पे upgraded version के साथ आएगा कुछ नए जो leak nickel के सामने आये थे उसके साथ ही देखने को मिलेगा तभी यह smartphone इंडिया में बहुत अच्छी तरिके से पकर बना सकता है Otherwise अगर यह सेम specifications और सेम price range के साथ में इंडिया मार्केट में आता है तो यह बहुत ही बुली तरिके से पिटेगा आपकी क्या opinion आप जो नीचे comment section लिक करके बताइएगा कि क्या कुछ इसमें upgrade किया गया है या फिर इसे same copy कर दिया गया है 6.1 प्लस का जो नीचे comment section में share कीजएगा मिलते हैं आपसे कुछ ने वीडियो के साथ में अगर वीडियो पुसंद आया दे वीडियो को like तरके share कर दिजी और यसे वीडियो स्पाने के लिए आप हमाई श्चेम को subscribe भी कर सकते हैं मिलते हैं आपसे कुछ ने वीडियो के साथ में जाते जाते goodbye and take care